सो हेलो एवरीवन, कैसे प्यारे बच्चों, होपफुली सब ठीक होंगे और तैयारी में लगे होंगे। सो, आज हम करने वाले Simplification. बिफोर Simplification आपकी एक दुविधा को सिंप्लीफाई कर लिया जाए कि भैया csat को क्रैक कैसे करना है, csat कैसे आएगा 2024 का या 2024 शॉर्ट फॉर्म बोल लो आप, है ना। देखो मैं तो सिंपल सी एक बात मानता हूँ कि जब भी जब भी कोई दुविधा हो ना, उसको बिल्कुल आराम से बैठ के सोचो। देखो मेरे पास जब ये क्वेश्चन आता है ना कि सर csat 2024 का कैसे आएगा, मैं सिर्फ एक ही बात पर स्टिक रहता हूँ और एक ही बात पर अडिग रहता हूँ कि अगर आपको, आपको कहीं जाना है, है ना, तो आपके पास कार है, आपको कार चलानी आनी चाहिए, फिर चाहे रोड जैसा मर्जी हो आप मैनेज कर लोगे, आप मैनेज कर लोगे। बट अगर आपको यही नहीं पता कि ए बी सी क्या है, एक्सेलेटर, ब्रेक और क्लच, तो आप नहीं कर पाओगे, है ना। चलो आजकल तो ऑटोमेटिक भी आई हुई। तो इसी तरीके से अगर आपको csat की तैयारी करनी है तो सिर्फ और सिर्फ वो आपका हो सकता है प्रैक्टिस से और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के अच्छे सारे सोल्यूशन से, इसके सिवा कोई तरीका नहीं है। आप कहो सर एक महीने में करा दो, भाई मैं नहीं करा सकता, कोई नहीं करा सकता। कोई कहे मेरा साइंस बैकग्राउंड है, मैंने मैथ में ये कर रखा वो कर रखा है, भाई जो मर्जी कर रखा हो, आज के टाइम में सब बराबर है। रीज़न क्या है, csat में क्वेश्चंस ऐसे नहीं आ रहे, डायरेक्ट क्वेश्चंस नहीं आ रहे हैं, इनडायरेक्ट क्वेश्चंस आ रहे हैं। अगर आप प्रीवियस ईयर जो मैंने डिस्कशन किया है, आप अगर उसे ध्यान से देखोगे ना, आपको बहुत कुछ पता चलेगा कि क्यों csat इतना मुश्किल हो गया, क्यों उसको अब जल्दी से जल्दी हमें ग्रैब करना पड़ेगा, हमें पकड़ना पड़ेगा। ठीक है, चलिए तो कैसे करेंगे मैं बताता हूँ आपको। हम करेंगे भाई, चलिए हम करेंगे मेरे प्यारे बच्चों यहाँ से इस बैच के थ्रू, जो कि मेरा टोटली csat से, मतलब csat को मास्टरी करने वाला बैच है, जीरो टू हीरो। अगर आपको कुछ नहीं आता, अगर आपको सर मुझे क्वांट में कुछ नहीं आता, मेरे पास सिर्फ एक ही आंसर है, मेरे पास आओ फिर मैं दिखाता हूँ कि क्या आता है क्या नहीं आता है। क्लियर? <coughs> देखिए बैच डिटेल बता दूँ, बैच की टाइमिंग है बेटा 3 से लेकर 4:30 तक रहेगी। क्लियर? ये 4 डेज अ वीक बैच रहने वाला है। टोटल लेक्चर इसमें 180 से ज़्यादा है, है ना। इस 180 लेक्चर्स को ना दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया, part A and part B. Part A में क्या आपके पास 90 लेक्चर्स और ये क्या है 90 प्लस लेक्चर्स। <coughs> देखो ये आपका ये आपका ऑनलाइन दिख रहा है, प्लस ऑफलाइन दोनों मोड में अवेलेबल है बैच आपके पास। क्लियर? ये ऑनलाइन भी आपका बैच है, ये ऑफलाइन भी आपका बैच है। ये 90 लेक्चर आपको मिल रहे हैं इस बैच में। ये जो ऑनलाइन हमारा लाइव बैच चल रहा है, इस बैच में मिलेंगे आपको 90 लेक्चर्स। क्लियर? जिसके अंदर 50 क्वांट के लेक्चर्स हैं, 25 लॉजिकल के हैं और 15 आपके पास इंग्लिश के लेक्चर्स हैं। क्लियर? इसमें प्रीवियस ईयर लेक्चर्स कितने हैं? प्रीवियस ईयर कितने लेक्चर हैं बेटा? जो ऑलरेडी सेशंस इसमें डला हुआ पोर्टल पे वो है 15। उसके बाद एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन कितने आपके? 50 प्लस, ये ऑलरेडी है हमारे पास। <coughs> लाइव मेंटरशिप सेशन कितने? 30। क्लियर? 30 प्लस बल्कि, तो ये कितने हुए? ये आपके पास 95 हो गए, मतलब 90 प्लस ही हो गए। क्लियर? तो ये कुछ खास बात थी इस बैच की। तो कोई डाउट हो, कोई प्रॉब्लम हो, कोई समस्या का समाधान चाहिए, कोई वैल्यू सिंप्लीफाई करनी हो, तो nine five one triple seven one six five one इस नंबर पर कॉल करें <coughs> या इस नंबर पर व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। क्लियर? तो दोनों मोड्स आपके पास अवेलेबल हैं। कई बार फ़ोन नहीं मिलता तो व्हाट्सएप करके छोड़ दीजिए, टीम अपने आप या मैं अपने आप आपको कॉन्टैक्ट कर लूँगा, उसकी चिंता आपकी नहीं, उसकी चिंता हमारी है। क्लियर? देखिए, और इस बैच में खास क्या है, मैं आपको थोड़ी सी और डिटेल बता दूँ इसमें क्या होता है। देखो, सबसे पहले आपके पास वीकली शेड्यूल आएगा। <coughs> आपके पास क्या आएगा? वीकली शेड्यूल आएगा। अब वीकली शेड्यूल में क्या आएगा आपके पास? आपके पास वो ये बताएगा कि आने वाले वीक में आपके लेक्चर्स कौन-कौन से हैं। क्लियर? कि आने वाले वीक में आपके लेक्चर्स कौन-कौन से हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हो गया। उसके बाद जो आपका लेक्चर होगा, जो आपके पास लेक्चर पोर्टल पर लगा हुआ, उसके साथ आपको क्या-क्या मिलने वाला है, उस एक लेक्चर के साथ आपको क्या मिलने वाला है, आपको मिलेगी लेक्चर पीडीएफ। नंबर दो पे क्या मिलेगा? रिसोर्सेस। नंबर तीन में क्या मिलेगा? Practice sheet. <coughs> ये बेसिकली आपको तीन से साढ़े चार दिख रहा है, बट ये कितने बजे तक है? ये पाँच बजे तक आपका चल जाता है। ठीक है, अब भाई पाँच बजे तक क्यों चलता है? क्योंकि ये जो आपको प्रैक्टिस शीट मिल रही है ना लेक्चर के साथ, इस प्रैक्टिस शीट को हम यहाँ तीस मिनट में अच्छे से सॉल्व करते हैं। <coughs> मैक्सिमम क्वेश्चन हो जाते हैं, जो दो चार क्वेश्चन बचते हैं पंद्रह बीस में से, वो आपको यहाँ पे इजीली मैं करवाऊंगा। क्लियर है? क्योंकि हो जाते हैं ऑलमोस्ट, मुझे पता है हर बच्चा अगर मैं पंद्रह क्वेश्चन शीट दे रहा हूँ, दस से ग्यारह क्वेश्चन मिनिमम करके आता है। क्लियर? और तीन से चार क्वेश्चन में ही जो और ज़्यादा मॉडरेट लेवल के मैं डालता हूँ उनमें मेनली प्रॉब्लम आती है, कई बच्चे उनको भी कर लेते हैं। क्लियर? तो ज़्यादा हमें समय लगता नहीं है, आधे घंटे में प्रैक्टिस शीट हो जाता, नहीं होती तो हम और इसको एक्सटेंड कर लेते हैं थोड़ा सा, कोई दिक्कत नहीं। ठीक है जी। अब देखो जरा इसके बाद और, जी हाँ, इसके बाद एक लास्ट चीज़ बची हुई है आपका वीकली टेस्ट।
आपका क्या है, वीकली टेस्ट है। आप देखो जरा, अब वीकली टेस्ट में क्या होगा, आपका हर संडे को एक बजे होगा, हर संडे को एक बजे होगा। जो ऑफलाइन देना चाहता है वो सेंटर पे आ सकता है, जो ऑनलाइन घर से देना चाहता है वो घर से भी दे सकता है। क्लियर, अपडेट हो जाता है। इसका सोल्यूशन, सबसे बड़ी दिक्कत क्या है किसी भी टेस्ट का सोल्यूशन। देखो अगर मैं आपको टाइप्ड सोल्यूशन दूंगा तो वही एक्स वाई जेड वाले तरीके होंगे इक्वेशन वाले, बट इसका मैं आपको प्रोवाइड करूंगा वीडियो सोल्यूशन। अब वीडियो सोल्यूशन क्यों? क्योंकि जो क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ <coughs> वो उसी लेवल के होने चाहिए जो मैंने क्लास में कराए हैं। सोल्यूशन वैसा ही होना चाहिए जैसे हम क्लास में कर रहे हैं। तो ये कुछ क्वेश्चन आपके क्लास के भी हो सकते हैं, कुछ नए क्वेश्चन भी हो सकते हैं, तो घबराने वाली बात नहीं, ईजीली ये टेस्ट सब कर लेते हैं। मैं कह रहा हूँ अगर बीस क्वेश्चन का टेस्ट है तो कम से कम सोलह सत्रह क्वेश्चन हर बच्चा करता है, दो तीन क्वेश्चन प्रॉब्लम आती है, वो वीडियो सोल्यूशन में आपको पता चल जाता है। तो ये इस बैच की डिटेल है। अगर मैं दावा कर रहा हूँ ना कि पंद्रह से सत्रह क्वेश्चन आउट ऑफ ट्वेंटी, यानी ऑलमोस्ट कितना आपका सेवेंटी फाइव परसेंट प्लस, यानी अगर आपके पास चालीस क्वेश्चन आ रहे हैं तो तीस क्वेश्चन तो हर बच्चा करके आ रहा है मेरी क्लास में। अगर तीस क्वेश्चन कर लिया तो बेटा ही पार हो गया, पास तो आपने क्वांट में ही होगा। समझ आ गई बात? तो यहाँ कुछ खास है, अगर इतना सब कुछ बता रहा हूँ ना तो कुछ अलग है, यहाँ कर लो, अभी बता रहा हूँ, बाद में पछताना मत, अभी बता रहा हूँ मत पछताना बाद में कि सर अगर वो उस टाइम कह रहे थे अगर हम कर लेते ज्वाइन तो बढ़िया रहता, क्योंकि अभी सही समय है, आराम से सौ प्लस मार्क्स के लिए तैयारी करो, क्यों बाद में झटपटाना कि हाय बस मेरे सतासठ नंबर आ जाए, मेरे छियासठ आ जाए, कुछ भी करो भगवान जी सत्तर तक नंबर बन जाए, मेरे सी सेट क्वालिफाई हो जाए, I S तो बनी जाऊंगा बनी जाऊंगी, ऐसे नहीं बनने वाले। कुछ करना पड़ेगा, कुछ अलग करना पड़ेगा, अलग करना है तो मेरे पास आओ, nine five one triple seven one six five one पे कॉल करोगे, व्हाट्सएप करोगे तो कुछ अलग करोगे, ठीक है। वरना जो जनता करते हैं आप भी करो, फिर क्या फ़र्क है। मेरे पास इतने सारे स्टूडेंट्स हैं, सारे पास होंगे, रिजल्ट भी दिखाऊंगा आपको अच्छे से, लास्ट ईयर का भी दिखाया था, ठीक है, इस वीडियो के बाद में भी दिखा दूंगा, मैं तो दिखाऊंगा बट फिर उसमें आप नहीं होंगे, ध्यान रखिएगा, क्लियर। और इसके साथ आपको क्या मिलने वाला है, इसके साथ आपको मिलने वाला है व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, प्लीज़ उसे अवेल कीजिए, क्लियर। तो let us do simplification. Simplification के पांच क्वेश्चंस आज हमारी क्लास के। देखिए फिफ्टीन ऑफ एट प्लस, मतलब सिंप्लीफाई द वैल्यू ऑफ फिफ्टीन, इसको थोड़ा सा डार्क कलर ले लें भाई हम। चलिए fifteen of eight plus six plus Twenty seven minus three divided by six plus four is, है ना। देखो पहले आपको बता दूं होता क्या, ये, ये आपके पास छः कुछ लिखा है मैंने, छः अक्षर का एक, है ना। देखो ये क्या होता है, ब्रैकेट, कि ब्रैकेट वाली वैल्यूज को देखो। ऑफ का मतलब होता है, इसको ऑफ का मतलब तो ऑफ, ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई, इसका मतलब डिवाइड, ये मल्टीप्लीकेशन है, एडिशन और ये सब्ट्रैक्शन। <coughs> ये छह अलग अलग मेरे पास चीज़ें हैं, मतलब पांच सिंबल्स और ये ब्रैकेट। क्लियर? आपने ये ऑर्डर में इसको लेके चलना होता है, बट याद रखो सिंपल मल्टीप्लाई से पहले आप क्या सॉल्व करोगे, फिफ्टीन ऑफ एट, यानी पंद्रह गुना आठ कितना हुआ, एक सौ बीस प्लस सिक्स प्लस ऑफ सत्ताईस माइनस तीन कितना हो बेटा, ब्रैकेट के अंदर वाली वैल्यू सॉल्व करेंगे चौबीस, चौबीस divided by six plus four, तो छः चौका चौबीस, ये कितना हुआ मेरे पास एक सौ बीस प्लस छः प्लस चार प्लस चार, यानी कितना एक सौ बीस प्लस छः प्लस आठ कितना हो गया one thirty four, option number B. ये तो स्टार्टिंग है, आगे आने वाले क्वेश्चन में बहुत कुछ बताऊंगा, तो please like share subscribe the channel as well as the video. Clear? Next देखो, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, one by three of P plus four by seven of eleven by four of five thirty nine of ninety percent of two thousand. Please आप ट्राई कर सकते हैं और प्लीज कमेंट सेक्शन में इसका आंसर लिखना मत भूलिएगा। करिए फटाफट। <coughs> देखो ये क्या दिया, पहले मैं लिखूं इस क्वेश्चन को, one by three of P plus four by seven of का मतलब मल्टीप्लाई ग्यारह बटे चार ऑफ कितना five thirty nine is equal to ninety by hundred of two thousand. ये मेरे पास बेसिकली इक्वेशन है जो मुझे क्वेश्चन में गिवन है। क्लियर? चलिए देखो जरा कुछ कटिंग करने, देखो बेटा चार से चार गया, क्या सात से जाएगा, देखो सात सत्ते उनचास, चार सेवेंटी सेवन। क्लियर? तो ये कितना बचा, P divided by three plus eleven into seventy seven is equal to कितना, नब्बे गुना बीस, एटीन हंड्रेड। क्लियर? तो बेटा ये कितना हुआ, पी बाय थ्री प्लस देखो इलेवन इंटू सेवेंटी सेवन यानी सात सौ सत्तर plus seventy seven, seven four eight forty seven, Eighteen hundred. अब ध्यान से देखो जरा, मैं ऑप्शन पे चलता हूँ। <coughs> मुझे क्या दिया हुआ है, P divided by three is equal to eighteen hundred minus eight forty seven, यानी ये कितना हुआ nine fifty three. P by three is equal to nine fifty three. इसका सॉल्व भी मत करो। ऑप्शन क्या है, ग्यारह सौ, बारह सौ, ग्यारह सौ, इसका मतलब नौ गुना तीन कितना आएगा सत्ताईस, यानी ऑप्शन नंबर डी मेरा बिल्कुल सही उत्तर है इस क्वेश्चन का। क्लियर? तो जब ऐसे क्वेश्चन आए ना तो थोड़ा सतर्क रहो, थोड़ा विजिलेंट रहो। क्लियर? तो ये तो ऑप्शन में है ही नहीं, तो भाई चलो नन ऑफ दिस लगाया मैंने। चलिए <coughs> what should come in place of question mark in the following question. Please करिए इस क्वेश्चन को, ये क्वेश्चन अच्छा है, डिवाइड भी है, मल्टीप्लाई भी है, माइनस भी है, प्लस भी है, सारे सिंबल्स ऑलमोस्ट है मेरे पास। करिए इस क्वेश्चन को जरा, देखो क्या दिया, <coughs> एक सौ पंद्रह डिवाइडेड बाय पाँच प्लस बारह गुणा छः is equal to P plus sixty four divided by four minus of thirty five, ये हुआ। क्लियर? देखो यानी सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा, एक सौ पंद्रह डिवाइडेड बाय पाँच प्लस बारह गुना छः कितना हुआ seventy two is equal to P plus सोलह माइनस ऑफ पैंतीस। ठीक है जी, पी प्लस सोलह माइनस ऑफ पैंतीस, तो ये कितना हुआ देखो ट्वेंटी थ्री, यानी twenty three plus seventy two is equal to कितना, पी प्लस नहीं माइनस आएगा, पी माइनस ऑफ नाइनटीन, उन्नीस सौ छः पैंतीस। तो यहाँ पे कितना आया सात दो नौ ninety five P minus of उन्नीस, तो पी कितना आ गया नाइन्टी फाइव प्लस उन्नीस, answer is one one four, again none of this. Clear? तो एक सौ चौदह सही आंसर था इसका, जल्दी से नोट कीजिए, नेक्स्ट पे चल रहे हैं। क्लियर? तो होपफुली क्वेश्चन क्लियर होगा। चलिए <coughs> देखो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज की क्लास का ना यही है, क्योंकि इसमें बहुत कुछ है, बहुत कुछ है इस क्वेश्चन में। ट्राई कर सकते हैं, ट्राई कीजिए। एक और क्वेश्चन है आई थिंक इसके बाद, वो भी अच्छा इंपॉर्टेंट है, लेट मी चेक इट। बिल्कुल जी, दो क्वेश्चन है, बहुत अच्छे क्वेश्चन है। <coughs> चलो पच्चीस plus eight divided by two bracket start sixteen plus fourteen of seven divided by fourteen minus eighteen divided by twelve of one by two. कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को? आप प्लीज़ ट्राई कर सकते हैं, मैं दे रहा हूँ आपको बीस से पच्चीस सेकंड, करिए फटाफट। आप जब तक करिए मैं इसको क्वेश्चन को लिख लेता हूँ। देखो क्या दिया, Twenty five plus eight divided by two minus sixteen plus fourteen of seven divided by fourteen minus of eighteen divided by twelve of one by two, ये मेरे पास दिया हुआ है, ठीक है। ओ चलिए देखो ये कितना हुआ, twenty five plus eighty divided by two minus of, चलिए सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं ब्रैकेट्स को। होपफुली आपने कर लिया होगा और कमेंट भी कर दिया होगा जल्दी से, है ना। चलो sixteen plus fourteen into seven, देखो जब भी ऑफ आए ना इसको एक कंसिडर किया करो, और डिवाइडेड बाय कितना है फोर्टीन। आपने हमेशा ऐसे करना, जब भी ऑफ आना इसको एक सिंगल टर्म की तरह कंसिडर आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होती है इसमें, कभी गलत नहीं होगा आपका question. Minus eighteen divided by twelve into one by two, और ये मेरे पास आ गया, ठीक है, क्लियर। तो ये कितना हुआ, छः छः थी अठारह, तो बेटा ये कितना हुआ चार, यानी पच्चीस प्लस चार minus of sixteen plus seven minus of three, कुछ ऐसा, ठीक है जी। तो ये कितना हुआ twenty five plus four sixteen plus seven minus of three, ओह ये माइनस है, सिक्सटीन प्लस फोर माइनस, तो ये कितना होगा मेरे पास फाइनली कितना बचा twenty five plus four twenty nine minus of सोलह सात तेईस, तेईस माइनस तीस कितना हो, तीन कितना हो गया बीस, तो ये कितना है मेरे पास नाइन, ऑप्शन में है बिल्कुल जो option number B nine is the right answer. Clear. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो हमने भी किया, आने वाला क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अगर Simplification का कोई ऐसा क्वेश्चन आए तो प्लीज़ आराम से कीजिएगा, कोई जल्दबाजी नहीं, क्लियर कीजिए जल्दी जल्दी से जरा इसको। चलिए last question of the class, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। Simplify the expression 441 divided by 275 divided by 3 by 7 plus 17 divided by 1 by 3 of 8 1 by 2 minus 5 1 by 2। एक मिनट में इसका सिंबल चेक करूँ, इसका माइनस आएगा यहाँ पे मेरे हिसाब से, यहाँ पे माइनस आएगा। चलिए <laughs> चेक कीजिए ज़रा, माइनस आएगा यहाँ पे, तो याद रखिएगा इसके बाद माइनस है बेटा, ठीक है, ये माइनस का साइन है आपके पास। चलो ट्राई करो इस क्वेश्चन को, जब तक ट्राई करो मैं अच्छे से लिखता हूँ इसको। देखो क्या दिया, four forty one divided by Two seventy divided by three by seven plus seventeen divided by one upon three minus of eight one by two minus of five by two. करिए टू वन बाई टू भी लिख सकता है उसे, वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। <coughs> देखो कितना है, four forty one divided by ये कितना है, देखो दो सौ सत्तर divided by three by seven, कुछ ऐसा ही, प्लस सत्रह बटा एक बटा तीन माइनस ऑफ आठ दूनी सोलह, एक सत्रह बटे दो माइनस पाँच बटे दो, ठीक है। देखो चार सौ इकतालीस डिवाइडेड बाय दो सौ सत्तर बटा तीन और ये सात आएगा ऊपर प्लस तीन आएगा ऊपर, सत्रह गुना तीन माइनस ऑफ सत्रह माइनस पाँच डिवाइडेड बाई टू, ये आ रहा है क्या मेरे पास खाली, क्लियर। चलिए होपफुली ऊपर वाला नोट कर लिया होगा, इसको थोड़ा सा हम, हम मिटा दें जरा। चलिए देखिए जरा ये कितना बचा मेरे पास, four forty one divided by nineteen two seven plus fifty one minus of twelve divided by two, तो ये कितना हो गया छः, four forty one divided by six thirty plus fifty one minus of six, तो ये अल्टीमेटली कितना बचा मेरे पास, four forty one divided by six thirty plus forty five, four forty one divided by कितना, सिक्स सेवेंटी फाइव। तो देखो इसे काटो जरा, नौ से अगर काटोगे कितना आएगा, ये आएगा फोर्टी नाइन टाइम्स, नौ छः छत्तीस, छत्तीस और आठ चवालीस, बिल्कुल जी, नौ सत्ता तिरसठ, नौ पंजे पैंतालीस, तो forty nine by seventy five option number है। क्लियर? तो that was very easy question, but easy जब था जब आपको कॉन्सेप्ट पता था। क्लियर? मैं हमेशा से एक बात कहता हूँ, अगर आपको अच्छे से कॉन्सेप्ट पता है, आपको लॉजिक पता है, जब आप इन क्वेश्चंस को कर पाओगे, अदरवाइज ये क्वेश्चन बड़े मुश्किल हो जाते हैं, क्योंकि टिपिकल हो जाते हैं। जैसे मैंने ऑफ वाला क्वेश्चन बताया, उस ऑफ को आप एक ही लेके चलो, जैसे seventeen of three divided by three, यानी सेवनटीन ऑफ थ्री यानी seventeen into three divided by three which is equal to seventeen into three by three यानी सेवनटीन। तो थोड़ी सी चीज़ों को अप्रोच करके चलोगे, थोड़ा मॉडरेट करके चलोगे ना, बढ़िया रहेगा आपके लिए। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्या मेरे पास, नेक्स्ट मेरे पास Micro Courses, और मैं अभी बता रहा हूँ सही टाइम है भाई, बाद में लेट हो जाएगा, करना तो है ही है। मुझे तो ये नहीं समझ आती बच्चे क्यों सोच के बैठते हैं यार दो महीने तीन महीने पहले करेंगे, करना तो है ही ना, तो अभी यूटिलाइज करो, क्यों नहीं कर रहे उस टाइम को। जीएस का बाद में जब प्रेशर बढ़ेगा तो कैसे आप लोग मैनेज करेंगे समझ नहीं आती है। और अभी अगर आप ज्वाइन करते हैं तो मैं जीएस पे बिल्कुल प्रेशर नहीं आने दूंगा, वो गारंटी मेरी है। क्लियर? चलिए, what are Micro Courses आपको पता है। <coughs> माइक्रो कोर्स एक ऐसा कॉन्सेप्ट है, एक ऐसा लॉजिक है जिसमें आपको पूरा कोर्स नहीं खरीदना, आपको सिर्फ छोटे-छोटे लघु कोर्सों पे काम करना। माइक्रो का मतलब छोटा ही नहीं लघु है ना, मतलब छोटे कॉन्सेप्ट हो सकता है, छोटा टॉपिक हो सकता है, कोई सब टॉपिक हो सकते हैं। जैसे पूरा डीआई ना करके आप सिर्फ लाइन चार्ट को करना चाहें, बार चार्ट करना चाहें, पाई चार्ट करना चाहें, मिक्स चार्ट करना चाहें, इनको आप कर सकते हैं, बार चार्ट करना चाहें। क्लियर? तो चलिए समझते हैं डिटेल में माइक्रो कोर्स को कैसे अवेल करना है, और इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, चलिए <clears throat> अभी P dot abhimanu dot com आप सर्च मारेंगे तो ये आपको देखने को कुछ मिलेगा ऐसे। चलिए जैसे आप जाएंगे यहाँ करेंगे बेटा चूज एग्जाम, यहाँ पे करेंगे CSAT, इसका लिंक वैसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होगा, बट फिर भी आप यहाँ देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे सारे सब्सक्रिप्शंस दिए हैं बच्चों मुझे, यहाँ वीडियो कोर्सेज हैं, टेस्ट कोर्सेज हैं, Micro Courses. चलिए यहाँ पे दस डेज का मोबाइल नंबर आप डालिए, सो that call या मैसेज के थ्रू आपसे टीम अपने आप जुड़ जाएगी। क्लियर? <clears throat> देखिए सबसे पहले आता है मैथ एंड मेंटल एबिलिटी आपका, जैसे पूरा बंडल थ्री ट्रिपल फाइव का पैंतीस सौ पचपन का, बट अगर सिर्फ और सिर्फ करना ही हमें Number System है तो बेटा कितने का है, सिर्फ और सिर्फ तीन सौ चौबीस रुपये, दस लेक्चर्स हैं, नौ वेब नोट्स और चार सौ इक्कीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हैं। क्लियर? छः मिनट का ट्रायल दिया गया सो that आपको पता चले what quality we are providing in that particular lecture. Clear? जैसे Simplification की बात करें, अभी हम Simplification करके हटे हैं, ठीक है, board maths, fraction, decimal fraction, square root, cube root, सब सर्स एंड एनडीसीज वैसे उसके अंदर भी आता है, यहाँ भी बोल सकते हो आप। एक सौ चौदह रुपये में चार लेक्चर, एक वेब नोट्स और एक सौ सत्रह मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। इन एक सौ सत्रह मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में पिछले साल का सारा क्लियर है, मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस इंक्लूडेड है। What about web notes? Web notes क्या होता है? वेब नोट्स <coughs> उस चैप्टर की कोई बेटा थ्योरी, कोई फॉर्मूला, कोई ट्रिक, कोई शॉर्ट क्वेश्चंस के थ्रू, फॉर्मूले या किसी चीज़ के थ्रू चैप्टर को समझाया होगा, ठीक है। नेक्स्ट है मेरे पास परसेंटेज, और ये जैसे परसेंटेज कितने का है, 167 का 6 मिनट का ट्रायल है, चार वेब नोट्स, 277 एमसीक्यू। अब ये जो 277 एमसीक्यूज है ना, ये एक तरह से आपका टेस्ट सीरीज भी है परसेंटेज की। मतलब इन 277 क्वेश्चंस को आप जैसे आप टेस्ट के तौर पे भी दे सकते हैं, जब आप जुड़ेंगे तो मैं डेफिनेटली आपको बताऊंगा सारा, ठीक है। नेक्स्ट है बेटा परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन, इसका भी छः मिनट का ट्रायल है, जैसे टाइम एंड डिस्टेंस हो गया, एवरेज हो गया, नंबर सीरीज हो गया, लाइन चार्ट हो गया, रेशियो प्रोपोर्शन हो गया, टाइम एंड वर्क हो गया, mensuration two D, problem on LCM, HCF, data table, data sufficiency, सारी चीज़ें आपको दी गई हैं और हर चैप्टर के साथ छः मिनट का ट्रायल है। ऐसे ही अगर मैं बात करूं, देखिए जैसे लॉजिकल रीजनिंग एंड एनालिटिक एबिलिटी आपके पास, यहाँ पे भी पजल टेस्ट, रैंकिंग ऑर्डर, हर के साथ छः मिनट का ट्रायल आपको दिया गया और यहाँ पे भी आपके एमसीक्यूज और वेब नोट्स अवेलेबल हैं। क्लियर? देखिए last but not the least मेरे पास आता है इंग्लिश का माइक्रो कोर्स। <coughs> देखो चार सौ बारह रुपये का पूरा कोर्स है, जिसमें रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन 349 का। मेरे हिसाब से अगर आप 349 खर्च रहे हो ना तो 53 जरूर खर्चो, क्योंकि इसके अंदर आपके पास क्या है, ऐसे क्वेश्चन हैं, ऐसे मतलब आपके पास एंटोनिम सिनोनिम्स कह सकते हो आप, वर्ड बिल्डिंग जैसे दिया हुआ हो, ठीक है। तो वेरियस एग्जाम्स के इसके अंदर cover course cover frequently asked question on antonym synonym various exam, मतलब यूपीएससी लेवल के जितने भी एग्जाम्स हैं इसमें जितने भी आए हुए हैं ऑलमोस्ट डेढ़ सौ के अराउंड, एक सौ साठ के अराउंड क्वेश्चंस दिए हुए हैं, तो ये आपको काम आएंगे डेफिनेटली पेपर में। क्लियर? देखिए नेक्स्ट मेरे पास है ये बैच जिसका आपको लिंक मिलेगा। नेक्स्ट है मेरे पास ये, मैं शुरू में बोल रहा था आपको, मैंने बताया था शुरू में कि ऐसा ना हो कि किसी और की फ़ोटो यहाँ पे और आपकी फ़ोटो ना हो। जैसे स्पर्श ने 51 रैंक लिया 2023 में, आ, हम बात करें अर्नब की 56 रैंक, जतिन की बात करें 91, दिव्या की बात करें 51 और सॉरी 105, सृष्टि की बात करें आपका 138। तो ये सब बच्चे अधिकारी बन चुके हैं। मैं अभी बोलूँगा इनके गोल्डन वर्ड्स हैं भाई, अब अधिकारी बन चुका है, ये ऐसे आई गलत नहीं लिखेगा। देखो इन्होंने क्या लिखा हुआ है, what they are talking about, why they are talking about abhimanu IAS, because we are the best, हमें पता है, ठीक है। बट मैं ये बोल नहीं रहा बिकॉज ये शब्द इनके बोल रहे हैं, ये चीज़ पढ़ो इनको, आपको पता चलेगा इनकी जर्नी कैसे थी, कैसे हम एक एक बच्चे फोकस करते हैं, क्यों इतने सारी बाईस सौ प्लस सिलेक्शन है लास्ट ट्वेंटी फाइव ईयर्स में नंबर वन बना हुआ है। रीज़न है इसके पीछे एक, वो रीज़न क्या है, वो रीज़न ये है, ये मैंने नहीं लिखा, देखिए नाम भी लिखा हुआ है जिन बच्चों के, उनकी फोटोज भी होंगी ऊपर डेफिनेटली। क्लियर? तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा आपको फुल कोर्स का लिंक, माइक्रो कोर्स का लिंक और आपके पास आपके व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक। तो प्लीज़ इसे share, like like share subscribe करना मत भूलिए। Thank you.